हेलो दोस्तो यह याड़ डाई पूरा खोलेंगे अभी पूरा खोल के दिखाएंगे उसके बाद आगली एक फिर वीडियो आएगा उसमें याड़ डाई को कैसे फिटिंग करता है यह दिखाएंगे इसमें तो यह सारे दस नमबर बोल खोलेंगे दोस्तो इसका पॉबलेम यह था इसमें छीक नहीं मार रहा था गारी का दो तिन जागा पाइप भी फट गया इसके बज़े से इसलिए इसको खोल रहे खोल के देखेंगे क्या क्या पॉबलेम है दोस्तो वीडियो अच्छा लगे तो अच्छे से देखिए यह जो बोल खोल रहे है यह सारे दस नमबर बोल है इसमें चार बोल रहता है दोस्तो देख रहे हो यह खोला अभी यह साइट का चार बोल खोलेंगे दोस्तो यह जो देख रहे हो इससे कौमपेशर को हवाखो एकजेस्ट किया जाता है वहाँ पर तीन नमबर इलेंगी का नरट लगता है अगर कोई डाइबर बोलता है हवा को बरहने के लिए वहाँ से हवा को बरहाया जाता है कम किया जाता है दोस्तो यह पूरा छिकनी खोलने का वीडियो बनाया हो इसको यह आड़ाइब बोलता है नहीं तो कोई कोई छिकनी बोलता है दोस्तो यह जो नट खोलने है यह एलेंग की बोलता है इसको यह तीन नमबर इलेंग की है इसको ढिला कर रहे है इसी से हवा को एक्जेस किया जाता है कम ज़्यादा किया जाता है अब ही यह दो नट खोलेंगे इसके बाद इसके अंदर क्या-क्या है आप देख सकोगे दोस्तो यह सब नट के अंदर इस्पिरिंग भी रहता है जब खोलोगी तब थोड़ा बराबार होके खोलने परता है एक तरफ खोलोगी तो नट सिलिप भी हो सकता है अभी नट खोल दिया अभी देगरो इसके अंदर एक स्प्रिंग है ये स्प्रिंग है एक कटोरा जैसा है देख रहे हो और इधर वोईरिंग है ये वोईरिंग निकला है इसको भी खोल के इसको भी केट चेंग करने परता है ये सब डस बगेरा लग गया है पुरा इसके लिए लग रहा है जाम हो गया है भी इसको भी निकाले ये इसके ये देगेरों अभी ये भी एक ओरिंग है दोस्तों ये सब काम सीखोगे तो आप छिकनी का काम पांच-छेसो रुपे कमा सकते हो एक छिकनी का कीट चेंज कर गए हमारे तरब तो इतना ही लेते हैं आप लोग कितने लेते हो कोमेंट करके बताईए अभी जो ये इलिंग की खोल रहे है इलिंग की का बोल एक पां नमबर इलिंग की है ही एलिंगी बोल को खोल के चार बोल खोलेंगे फिर इसके अंदर क्या क्या है फिर देखेंगे ही एलिंगी बोल खुल जाएगा उसके अंदर एक वासर भी रहता है जो एलिंगी की नट को प्रेस करके रखता है ये देखो ये वासर है जो रखा है अभी अभी ये सारे चान नंबर बोल खोलेंगे ये सब दस नंबर बोल है दोस्तो ये चान ये जो चार बोल है ये भी सारे दस नंबर है इसको खोलेंगे खोल के फिर क्या क्या है अब लोगों को दिखाएंगे प्सक्राइब वे हल प्सक्शघ प्सक्ता वे झान वे दंदेगे येल जब झाल झाल दोस्तो ये जो नड है इसको भी एक तरफ खोलोगी तो नहीं होगा इसको भी दो नड को इदार थोरा उदार थोरा करकर के खोलने परता है क्यूंकि इसमें स्प्रिंग हार्ड स्प्रिंग रहता है इस से बोल को पेशर से भी उठा के नड को ठेट को खरब कर सकता है इसकी ल और रहोगिगा देख्यों दोस्तों अभी खुल गया है इसमें चार कटोरा जैसा रहता है ये देख रहो इस्प्रिंग के अंदर है, चार इस्प्रिंग है, एक ओरिंग का सेड है, और इसके अंदर चार छोटा छोटा इस्प्रिंग है, छोटा छोटा बाटी जैसा है, ये भी चार इस्प्रिंग है, छोटी छोटी देख रहो दोस्तों, छोटी छोटी के अंदर फिर और रिंग लगा रहता है ये सब को धो के अच्छे से वास करेंगे फिर इस तरब भी दो इस्प्रिंग है अभी हो गया दोस्तो अभी देखो ये सारे उपर का जो है और रिंग निकालेंगे और रिंग निकालने के बाद इसको फिर क्या करेंगे देखो ये और रिंग निकल गया अभी जो है नट को प्लस से टानेंगे तो वो बाहर आ जाएगा थोड़ा ये टाइड रहा है थोड़ा हिला हिला के निकालने पड़ता है क्यूंकि इसमें डास बगर आ है इसके लिए थोड़ा टाइड हो गया दोस्तो अगली वीडियो फिटिंग करने का जुरू दी एरा दोस्तो निकल गया इसके अंदर वेरिंग है ये भी खोलेंगे इसमें इलेंकी लगता है और वो नट खोलने से सारा वेरिंग बहार आ जाएगा दोस्तो एक काम थोड़ा केटिकल है लेकिन अच्छे से देखोगे समझोगे तो आब इस सब काम भी कर सकोगे जिस भाई लोगों को काम नहीं करना आता है दोस्तो ए सारे नट जो है तेरा नमबर है ये नट को खोले के खोल के फिर अंदर क्या है वो भी दिखाएंगे दोस्तो ए जो नट है सारे तेरा नमबर नट है देखिए झाल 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 दोस्तों देख रहे हो नट खुला हुआ होके आया है अभी खुलेंगे दोस्तों इसमें पेशर देखिए पेशर नट खुलने के लिए देख रहे हो दोस्तों खुल गया है लेकिन इसमें बहुत कुछ नहीं है सामान जैसे इसके अंदर एक फिल्टर रहता है एक बरी स्प्रिंग रहता है जाली जैसा रहता है वो कुछ भी नहीं है दोस्तों इसके लिए समान को ढूंडेंगे अगर मिला तो लगाएंगे फिटिंग करने की टाइम बताएंगे यह सब खुल रहे हैं जैसे यह लेंग किसे खुल रहे हैं यह देखो कैसे यह लगता है यह वेरिंग बगेरा इस सब अच्छे से तेल से धोएंगे धोधा के वास करेंगे वास करने की बाद फिटिंग करेंगे यह देख रहे हो कैसे खुल खुल के आप लोगों को समझा रहे हैं जो आप लोग भी काम सीको और पैसा कमाओ इसके बाद यह द्टाइन है तो छिकनी इसको बोलता है इसका किट चेंज करेंगे पूरा फुल वीडियो बनाएंगे आप लोगों को अच्छे से समझा के वीडियो को दिखाएंगे तो इसमें क्या क्या नहीं था ये बरी स्पिरिंग रहता है अंदर जो फिल्टर के साथ टैच रहता है वो नहीं था एक फिल्टर नहीं था और एक जाली जैसा था जाली के उपर जो कोबर रहता है कोबर भी नहीं था दो चार चीज नहीं था इसमें कोई ऐसा ही लगा रहा था दोस्तों वीडियो हमारा कैसा लगता है थोरा कमंड करके बताईए हम थोरा और भी अच्छे अच्छे से वीडियो आप लोगों को दिखाने के लिए कोशिस करेंगे अभी ए वीडियो देखिए कुछ दिन बाद हम दूसरा वीडियो भी डाल देंगे झाल दोस्तों करेंगे झाल झाल झाल